नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। Kanya Rashi 1 जनवरी 2021, छह महासंयोग, नए साल की नई शुरुआत। जी हाँ दोस्तों, कन्या राशि वाले जातकों के लिए 1 जनवरी 2021 से छह महासंयोग के कारण नए साल की नई शुरुआत होने वाली है, यानी शानदार शुरुआत होने वाली है, जो काफी अति उत्तम रहेगा। दोस्तों, नया वर्ष शुरू होने वाला है कन्या राशि वाले जातकों, और इस वर्ष का जो अंतिम दिन होगा यानी कि 31 दिसंबर और 1 जनवरी 2021 की शुरुआत में बहुत ही यानी कि शुभ संयोगों के साथ शुरू होने वाले हैं। यानी कि 31 दिसंबर के शाम को शुभ योग बन रहे हैं, जिनको महासंयोग कह सकते हैं, और नए वर्ष की शुरुआत में इन योगों का साथ रहेगा, जिसकी वजह से कन्या राशि वाले जातकों आपके लिए नए वर्ष की शुरुआत बहुत ही लाभदायक रहेगी, बहुत ही शानदार रहने वाली है। क्या ये योग होंगे और कौन-कौन से योग बनेंगे और कन्या राशि के लोगों के लिए किस तरह से लाभदायक होंगे, क्या काम आपको करना चाहिए, किस तरह से उनका लाभ उठाना चाहिए और इन योगों का क्या प्रभाव आपके ऊपर पूरे यानी विस्तार से जानेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और चैनल पर हमारे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, 31 दिसंबर यानी कि का जो दिन है ये पौष मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि रहेगी। सुबह नौ बजकर तीस मिनट तक रहेगी, फिर द्वितीया तिथि लग जाएगी और 1 जनवरी तक यानी कि इस दिन पुनर्वसु नक्षत्र शाम तक रहेगा और फिर रात्र से अगले दिन सुबह तक पुष्य नक्षत्र लगेगा, यानी गुरु पुष्य नक्षत्र। तो नए वर्ष की शुरुआत पुष्य नक्षत्र में होगी, जो कि बहुत ही अच्छा, यानी पुष्य नक्षत्र नक्षत्रों में बहुत ही विशेष माना जाता है। 31 दिसंबर गुरुवार का दिन और 1 जनवरी यानी शुक्रवार का दिन चंद्रमा अपनी स्वयं की राशि कर्क राशि में गोचर करने वाले हैं। सूर्य जो है धनु राशि में, यानी कि अब ये जो कि 31 दिसंबर का दिन रहेगा तो क्या खास रहेगा, क्योंकि इसमें सूर्य धनु राशि में, चंद्रमा कर्क राशि में और सारे बहुत ग्रह हैं, क्योंकि यहाँ पर शनिदेव मकर राशि में भी यहाँ अपनी स्वयं की राशि में है और नीच भंग राजयोग बना रहे हैं गुरु के साथ, तो कई सारे शुभ योग बन रहे हैं। तो देखिए कन्या राशि वाले जातकों, नया वर्ष आरंभ होने से पहले जो आपके मन में नई उम्मीदें हैं, नई कल्पना है, नई नए सपने हैं सजोने के, क्या वो आगे होंगे, नए वर्ष की कैसी शुरुआत होगी? तो आपके लिए इस नए वर्ष का जो पहला अवधि यानी कि बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग है, पहला जो सबसे शुभ महासंयोग बनने वाला है वो है सर्वार्थ सिद्ध योग, जो कि पहला योग है। सर्वार्थ सिद्ध योग जो होगा वो आपके लिए इस नए साल को हैप्पी न्यू ईयर बनाने वाला होगा। इस न्यू ईयर की यानी कि नए साल के यानी पूर्व संध्या पर सर्वार्थ सिद्ध योग रहेगा, जो कि 31 दिसंबर के पूर्व उदय से 1 जनवरी के सूर्योदय तक रहेगा।
ये बेहद ही खास योग माना जा रहा है। सर्वार्थ सिद्ध योग सभी कार्यों को पूर्ण करता है, क्योंकि अगर इस सर्वार्थ सिद्ध योग में नए वर्ष की शुरुआत हो तो कन्या राशि वाले जातकों आपके लिए छप्पड़ फाड़ सफलताएँ लेकर आएगा। इस दिन आप जो भी शुभ कार्य करेंगे, जो भी शुभ कार्य की शुरुआत करेंगे, उसका बेहद अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। सर्वार्थ सिद्ध योग का साल के पहले दिन होना माँ लक्ष्मी जी की कृपा को दर्शाता है। यानी कन्या राशि वाले जातकों, आप पूरे वर्ष माता लक्ष्मी जी के कृपा दृष्टि में बने रहेंगे और माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न है तो जीवन में धन की कमी नहीं होती है, धन धान की कमी नहीं होती है और ये साल की शानदार शुरुआत होगी, क्योंकि इससे माँ लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहेगी और माँ लक्ष्मी पूरे वर्ष भर आपके ऊपर कृपा कर देंगी। आप बस पूरे वर्ष अपने कामों पर ध्यान दें, क्योंकि अपने काम पर, आपके कर्म पर माँ लक्ष्मी का प्रभाव होगा। तो दोस्तों, ये था एक योग। दूसरा योग अमृत सिद्धि योग। इस साल के आखिरी दिन जब आप नए साल की स्वागत की तैयारी कर रहे होंगे तो अमृत सिद्ध योग लग चुका होगा, जो अगले दिन बनेगा अमृत सिद्ध योग। और ये जो योग होता है सभी कार्यों को सिद्ध यानी सबसे अच्छा माना जाता है, सभी कार्यों को सिद्धि के लिए बेहतरीन माना जाता है। इस योग में साल की शुरुआत का होना बेहद ही शुभ यानी कि शुभ संकेत दे रहा है। कन्या राशि के लोगों के लिए एक तो इस योग के प्रभाव यानी कि काफी ज्यादा प्रभाव होगा और वो होगा जो आपके स्वास्थ्य के लिए काफी अच्छा होगा। स्वास्थ्य को लेकर बेहद ही अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। जो पिछले साल में महामारी ने परेशान कर दिया था, कई बीमारियाँ आपको परेशान कर रखी थी, इससे मुक्ति मिलेगी, बचाव हो सकता है। अमृत सिद्धि योग साल के शुरू में ही आपके लिए अच्छे योगों का निर्माण करेगा। अब तीसरा जो योग है वो है पुष्य योग। पुष्य योग नक्षत्र लग जाएगा 31 दिसंबर की रात्र से। नए साल की शुरुआत गुरु पुष्य के साथ होगी। गुरु पुष्य जो होगा वो बहुत ही शानदार होगा। ये सूर्यदेव की पूजा के लिए बहुत खास माना जाता है। कहते हैं कि इस दिन अगर आप सूर्यदेव की उपासना करें तो शरीर में जो है वो आरोग्य हो जाते हैं, यानी कि शरीर में बहुत ही ज्यादा लाभदायक रहता है, कभी भी किसी रोग की परेशानी नहीं होती। आपको अगर पूरे साल बीमारियों से दूर रहना है, स्वास्थ्य, उत्तम स्वास्थ्य का लाभ लेना है, तो ये यानी शुरुआत में ही नए साल के दिन के दिन शुरुआत में गुरु पुष्य योग में सूर्य देव को अर्घ दे जरूर, और अर्घ देकर उनकी पूजा करें। साथ में भगवान विष्णु जी की भी पूजा करें, क्योंकि भगवान विष्णु सृष्टि के पालनहार है, सभी सुखों को हर, यानी दुखों को हरते हैं और सुख देने वाले हैं। तो साल की शुरुआत में इन योगों के साथ जब आप पूजा पाठ करेंगे तो साल की शुरुआत बेहद अच्छी रहेगी और आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। इसके अलावा बुद्धादित्य योग का निर्माण हो रहा है, सूर्य और बुध योग बन रहा है, यानी सूर्य और बुध के साथ बुद्धादित्य राजयोग का निर्माण हो रहा है, जो कि नए साल की शुरुआत में इसके बहुत ही लाभदायक रहेंगे। देखिए दोस्तों, ये चौथा योग बुद्धादित्य राजयोग जो कि जब होता है तो कुंडली में तो निश्चित तौर पे बहुत लाभ होता है, धन धान में वृद्धि होती है, बरकत होती है। और पांचवा जो यानी कि राजयोग बन रहा है, शुभ महासंयोग बन रहा है, वो है रोचक योग। तो मंगल भी रोचक योग का निर्माण कर रहे हैं जो कि बहुत ही ज्यादा लाभदायक रहेगा, काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। और छठा जो महासंयोग बन रहा है, यानी बहुत ही जबरदस्त राजयोग और महासंयोग छठा यानी बन रहा है, वो है यहाँ पर शनि और गुरु का नीच भंग राजयोग। दोस्तों देखिए कितने सारे योग हैं, रोचक और नीच भंग राजयोग शनि और गुरु भी बना रहे हैं। तो गुरु और शनि नीच भंग राजयोग बन रहे हैं, इससे क्या होगा कि मकर राशि में ये दोनों युति बना रहे हैं। नए वर्ष की शुरुआत में गुरु और शनि की युति के साथ में बहुत ही अच्छा नीच भंग राजयोग का निर्माण हो रहा है। तो इतने सारे योग जो हैं कन्या राशि के लोगों के लिए किस तरह से यानी कि इशारा कर रहे हैं, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप इस समय अपने दिन की शुरुआत अपने इष्ट देव की पूजा करें, सूर्य भगवान विष्णु देव की पूजा करके शुरुआत करें नए साल की, और पूरा दिन सुख के साथ बिताएं और पॉजिटिव सोच सोचें। घर में यानी कि बड़े बुजुर्ग हैं तो उन्हें बड़े बुजुर्गों की सेवा करें और आशीर्वाद लें। जितना आप इस दिन आशीर्वाद आप लेते हैं उतना दूसरों का भी आशीर्वाद लें और उतना ही ज्यादा सुखी रहेंगे। किसी भी व्यक्ति की आप मदद करते हैं, पूरा वर्ष भर आपका बहुत अच्छा बीतेगा। माँ लक्ष्मी जी की कृपा आप पर कन्या राशि जात को बनी रहेगी। इस वर्ष में आपके वो सपने पूरे होंगे कन्या राशि के जातकों जो 2020 में सभी अधूरे रह गए थे, जो पूरे नहीं हुए थे, वो बाकी सब शुरुआत इस इतनी अच्छी होगी कि ग्रहों की स्थिति भी अनुकूल रहेगी। और देखिए ये सारे काम यानी कि आपके यानी शुरुआत करते हैं किसी भी अच्छी चीज की तो बेहद अच्छा रहेगा। तो उसके लिए आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, अच्छे दिन की शुरुआत होगी, पूरे काम होंगे। और यहाँ पर देखें तो इस नए वर्ष की शुरुआत में ही इन योगों के साथ आपकी अच्छी शुरुआत करेंगे तो आपके मन में यानी आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। और विद्यार्थियों के लिए खास तौर पर इस दिन सूर्यदेव की उपासना जरूर करें, सूर्यदेव को अर्घ दें और अपनी पढ़ाई में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। पारिवारिक जीवन बहुत बड़ा सुखमय रहेगा। तो यहाँ पर परिवार के साथ बहुत अच्छा बिताएंगे, घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनके साथ वक्त बिताएं, हर चीज को एंजॉय करें और साथ में अपने अपने जीवन साथी का भी साथ पाएंगे। जीवन साथी से भरपूर यानी प्यार मिलेगा, उनका साथ मिलेगा, हर कार्य क्षेत्र में मदद मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए कंपटीशन वगैरह में भी पढ़ाई के क्षेत्र में स्टूडेंट को अच्छा लाभ मिलेगा और यहाँ पर लव पार्टनर के हिसाब से भी बहुत अच्छा रहने वाला है।
तो स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। शानदार नए साल की शुरुआत होगी, धन के इनकम बढ़ेंगे, पूरे वर्ष धन की कमी नहीं रहेगी, बिज़नेस व्यापार में तरक्की करते नज़र आएँगे, कैरियर में बड़े पद मिल सकते हैं, कैरियर में आपको अच्छे लाभ दिखाई देंगे और बड़ी खुशखबरियाँ प्राप्त होंगी। बॉस और आपके उच्च अधिकारी आपका सपोर्ट करते नज़र आएँगे। बस आपको पॉजिटिव सोच के साथ कन्या राशि को निश्चित तौर पर आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ये नए साल की शुरुआत इन छह महासंयोगों के कारण बहुत ही शानदार रहने वाला है। बस आपको क्या करना है कि नए साल में सूर्यदेव को अर्घ ज़रूर दें और अपने इष्ट देव की पूजा करें। तो दोस्तों, ये था कन्या राशि जातकों के लिए छह महासंयोगों में एक जनवरी 2021 की नई शुरुआत और नए शुरुआत की शानदार शुरुआत होने जा रही। तो दोस्तों, कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से आप जय शनिदेव, जय माता लक्ष्मी अवश्य लिखें। और दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय शनिदेव।